तो चलिए आज हम बताते हैं कि एमपीआर में आप CSAM में जाके बच्चों के कुपोषण या अति कुपोषण से रिलेटेड पूरी जानकारी कैसे भर सकते हैं। इससे पहले मैंने एमपीआर और एएमपीआर के बारे में आप लोगों को बताया, तो आज CSAM का जो ये नया फंक्शन आ चुका है एम पी Sampark App पे, तो चलिए CSAM को देखते हैं कि आज हम लोग CSAM को कैसे भर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपना एम पी Sampark App खोलने के बाद इस CSAM को क्लिक करेंगे। अब CSAM खुलने के बाद इस तरह का इंटरफेस है, आप देख सकते हैं। इसमें पहला जो है कि कार्य योजना, तो कार्य योजना में लिखा जाएगा कि यह जानकारी पहले से एमपीआर में दर्ज की जा रही है, इसलिए यहाँ से दर्ज करने की आवश्यकता नहीं है। तो बिल्कुल हाँ, ये जो जो पहला ये कार्य योजना है, ये आपको पता होगा कि एमपीआर में तीसरे नंबर के पॉइंट पे कार्य योजना है, तो वो वहाँ भर जाता है, इसलिए CSAM पे यहाँ पे आप नहीं भर सकते हैं। यहाँ पे जो दो इसके अलावा जो फंक्शन है कि परिवार की जानकारी और बच्चों की जानकारी, तो इसमें अगर आप बच्चों की जानकारी पे क्लिक करेंगे तो बच्चों की जानकारी तभी यहाँ पे आएगी जब आपको परिवार की जानकारी के साथ तथा पाँच वर्ष से कम के, के उम्र के परिवार में जितने भी बच्चे हैं उनमें मैम सैम और नॉर्मल बच्चों की पूरी जानकारी आप लिखेंगे तब। तो चलिए हम इसे बैक करते हैं और CSAM पे क्लिक करके अब जो इसमें लास्ट बचा है परिवार की जानकारी पे आप क्लिक करेंगे। परिवार की जानकारी पे देखिए कि मैंने कुछ भरे हैं। अब आप ऊपर वाले पे आइए, परिवार की जानकारी जोड़े पे, और परिवार की जानकारी जोड़े पे आप यहाँ पे जाएंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि माता की जानकारी है। यहाँ पे आप माता का कोई भी नाम लिखेंगे, फिर माता की यहाँ पे उम्र लिखेंगे, फिर उसके बाद मोबाइल नंबर और आधार कार्ड एकदम सटीक लिखेंगे। आपको यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूं कि अगर आप आधार कार्ड नंबर गलत लिखते हैं तो ये फिर सेव नहीं होगा। अगर कोई ये सोचे कि अगर एक दो अंक मिस्टेक हो चुके हैं आधार कार्ड के, लेकिन यहाँ से सेव हो जाएगी जानकारी, तो बिल्कुल नहीं। अगर आधार नंबर वैलिड नहीं है तो आप इस जानकारी को सेव नहीं कर सकते हैं। यहाँ से जाके आप जाति चुन सकते हैं कि जाति में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग है, सामान्य है और अन्य है, तो इनमें से जो भी जाति है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। शिक्षा का स्तर, माता की पढ़ाई, माता ने कितने कक्षा तक या कहाँ तक पढ़ाई की है, अब क्या वो अनपढ़ हैं, साक्षर है, पाँचवीं, आठवीं, दसवीं, बारहवीं तक पढ़ी हैं, स्नातक या ग्रेजुएट हैं, या पूरी जानकारी यहाँ पे लिख सकते हैं। साथ में ही है व्यवसाय के बारे में भी दिया गया है, आप यहाँ से ध्यान से दें। व्यवसाय में आप जाएंगे तो क्या माता खेती करती हैं, क्या माता मजदूरी करती हैं, नौकरी करती हैं या व्यवसाय करती हैं या अन्य गृहिणी हैं, तो आप इनमें से क्लिक कर सकते हैं जो भी हैं। आप उनकी मासिक आय भी चुन सकते हैं कि महीने में उनकी इनकम कितनी। ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे मासिक आय पूछा गया, मतलब महीने की आय पूछा गया, यहाँ पे वार्षिक आय आप मत डाल दीजिएगा। बहुत लोग दस हज़ार से अधिक या तीस हज़ार तक का डाल देते हैं, जो कि एक वार्षिक आय होती है गरीब या फिर निम्न स्तर के लोगों के लिए। तो आप यहाँ पे मासिक आय चुन सकते हैं जितनी भी होगी। फिर उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल डाउन करने पे आपको पिता की जानकारी ये पूरी मिलेगी।
तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए पिता का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं, फिर पिता का वर्ष डाल सकते हैं, कितने उम्र है पिता की, मोबाइल नंबर उनका उनका आधार कार्ड, उस बच्चे के माता पिता की पूरी जानकारी इस तरह आप भरेंगे। और यहाँ पे पिता के लेवल पे भी यहाँ पे है कि कि कहाँ तक उनकी पढ़ाई है, पाँचवीं, आठवीं, दसवीं या जहाँ तक उन्होंने पढ़ा हो, फिर उसके बाद व्यवसाय आप चुन सकते हैं कि खेती, मजदूरी, नौकरी या खुद का बिजनेस है, व्यवसाय है तो वो क्या है। फिर उनकी मासिक आय चुनेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सुरक्षित नहीं करेंगे। सबसे पहले यहाँ लिखा है नीचे कि परिवार के पाँच वर्ष तक के सभी बच्चों की जानकारी जोड़ने हेतु यहाँ पे क्लिक करें। तो यहाँ पे आप इसे क्लिक करेंगे इस पीले बटन पे, तो ये देखिए अब यहाँ पे बच्चों की जानकारी खुल गई है। तो यहाँ बच्चे की जानकारी में जाके आगे आप बच्चे का नाम लिखेंगे, फिर बच्चे का आधार नंबर लिखेंगे। अगर यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है, अगर बच्चा बहुत ही छोटा है या फिर उसकी अभी तुरंत तुरंत कोई भी आधार कार्ड नहीं बना है, तब आप यहाँ पे उसके आधार कार्ड को नहीं लिखेंगे। आप उसकी लिंग लिखेंगे, अगर अगर वो लड़का है तो लड़के पे सिलेक्ट करेंगे, अगर लड़की है तो लड़की पे आप सिलेक्ट कर देंगे। यहाँ से आप उसकी लिंग लिखेंगे, फिर यहाँ पे जन्म तिथि लिखेंगे, ठीक है ना। आप कोई भी यहाँ से जन्म तिथि उठा के लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने लिखा है। फिर अगर पोषण स्तर की चिन्हांकन तिथि, अब ये चीज़ बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगी कि जन्म तिथि तो समझ आ गई, तो पोषण स्तर की चिन्हांकन तिथि क्या है। तो पोषण स्तर के चिन्हांकन तिथि का मतलब है आपने, आपके द्वारा किस दिन, किस महीने की किस तारीख को बच्चे का पोषण स्तर चेक किया गया है और उस दिन उसको नॉर्मल पाया गया है या कुपोषित पाया गया है, मैम में है बच्चा या अति कुपोषित है, सैम में है बच्चा। तो ये जिस दिन आपने इस चीज़ को मेजरमेंट किया होगा, चिन्हांकन जिस दिन किया होगा, उसके पोषण स्तर की जांच की होगी जिस दिन, उस दिन की डेट को आपको फिर लिखना है। तो यहाँ पे आप कोई भी डेट एग्जांपल के लिए मैं डाल देता हूँ। तो ये देखिए मैंने मान लीजिए ये एक डेट डाल दी है। फिर उसके बाद है <clears throat> तो चलिए इसके बाद ये डेट मैंने यहाँ पे डाल दी है, यहाँ पे एक डेट डाल दी है जानकारी के लिए। तो <clears throat> यहाँ पे एक और उससे ज़्यादा जो अच्छी बेनिफिट वाली बात है वो ये है कि जब आप ये चीज़ डालेंगे तो आपको फिर नीचे कितने महीने का बच्चा है वो भी पता चल जाएगा। जैसे कि मैंने सितंबर में बच्चा पैदा हुआ है, मैंने चौदह नवंबर को उसका पोषण चिन्हांकन तिथि की है। तो इसी के साथ यहाँ पे दिखाई दिया जा रहा है कि वह बच्चा दो वर्ष दो माह का हो चुका है। तो जन्म के में कितने माह में हुआ, तो ज़ाहिर सी बात है कि कहीं कभी कभी बच्चों का जन्म सात माह में हो जाता है, कभी आठ माह में हो जाता है, तो कभी नौ माह में हो जाता है। तो मैक्सिमम जिन बच्चों का जन्म जिस महीने में हुआ हो, जैसे कि मैं नौ माह डाल देता हूँ क्योंकि मैक्सिमम बच्चों का जन्म नौ महीने में ही होता है। तो उनके बाद हम अगर हम यहाँ पे डालते हैं कि बच्चा जन्म के समय एक किलो पाँच सौ ग्राम का था, मतलब कि डेढ़ किलो का बच्चा था, और उसका वज़न है दो किलो पाँच सौ ग्राम, मतलब महीने में सिर्फ एक किलो वज़न बढ़ा है। और जिसकी लंबाई मैं अगर बावन सेंटीमीटर डालता हूँ तो आप देख सकते हैं कि नीचे यह बच्चा सैम लिख गया है।
मतलब कि बच्चा सैम में है मतलब अति कुपोषित है। अब अब मैं अगर इसकी जगह पे यहाँ पे लिख के एक बार और चेक कर देता हूँ कि अगर बच्चे का वज़न मैंने ढाई किलो कर दिया है और यहाँ पे बच्चे का वज़न मैं कर देता हूँ नौ किलो, तब ये बच्चा मध्यम कुपोषित में आएगा। और इसके साथ जानकारी जोड़ने पे आप क्लिक करने के साथ ही जानकारी जुड़ जाएगी। और इसी के साथ पूरी एमपीआर की जानकारी भी आप लोगों भर लीजिएगा, जो कि अब नवंबर की होने वाली है। और एक चीज़ जो कि मैंने पहले बताया है, लेकिन लोगों ने कमेंट करके पूछा है तो मैं बता दूँ कि कोई भी जब एमपीआर की जानकारी आप भरें तो जब तक आपका टीकाकरण कंप्लीट न हो जाए, तब तक टीकाकरण का इंतज़ार करिए। टीकाकरण हो जाने के बाद एक बार आपके Aganwadi केंद्र में, उसके बाद उस महीने का आप भरें। इससे क्या होता है कि टीकाकरण में टीके लगे गए बच्चे तथा गर्भवती धात्री महिलाओं की बिल्कुल एक्यूरेट जानकारी मिलती है। तो बिल्कुल इसी तरह इसको वो करते हुए आप पूरे एमपीआर की जानकारी को भरें और कंप्लीट कहीं पे भी। और जिन लोगों ने कहा था कि किराए का मकान में हम लोग लगा रहे हैं Aganwadi को तो उस चीज़ के लिए आप भवन निर्माण में जाके, जो कि ये यहाँ पे दिया है, लास्ट में रहता है तो वहाँ पे आप उसे नहीं का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और उस तरह से आप अपनी बात आगे पहुँचा सकते हैं कि जो भी मतलब आगे की प्रोसेस फिर शुरू हो सकती है सरकारी स्कूल को बनवाने के लिए। तो आप लोग यहाँ पे नहीं का सिलेक्ट करें और अगर कहीं पे सरकारी और बाकी लोगों के लिए यह है कि टीकाकरण कंप्लीट होने के बाद आप लोग इसे भरें। जै जैसे ही आप लोग परिवार की जानकारी और बच्चे की जानकारी भर लेंगे, और जिसके बाद मैंने आपको बताया है कि मैम है, सैम है, वो ऑटो डिटेक्ट करके आप लोगों को बता देगा कि बच्चा सैम में है, मैम में है या फिर नॉर्मल। उसके बाद आप लोगों सोच रहे हैं कि बच्चे की जानकारी में आप यहाँ पे जब क्लिक करेंगे, तब अगर बच्चा सैम में है तो आपको यहाँ पे शो करेगा, और बच्चा मैम पे आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कि बच्चा मैम में है, और अगर बच्चा नॉर्मल में है तो फिर आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ से दिखा देगा। और फिर जितने भी मैम बच्चे हैं आप इस पर अगर क्लिक करके आप साप्ताहिक जो है कि फॉलो अप कर सकते हैं उस चीज़ का, और साप्ताहिक फॉलो अप करेंगे। और इसके बाद ही पूरे परिवार की जानकारी, और यहाँ से परिवार जोड़े पे जाके आप किसी फिर दूसरे बच्चे के लिए वो कर देंगे। इसके बाद वो ऑटो डिटेक्ट कर लेगा कि बच्चे को ज़रूरत है या नहीं एनआरसी में भर्ती कराने के लिए, कि बच्चा सेम में है, मैम में है या नॉर्मल में है। तो इस चीज़ की आप विशेष रूप से ध्यान रखते हुए इसको आगे करें। और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा Sampark App अपडेट की, तो आप वहां से जाके Sampark App डाउनलोड कर लीजिएगा। धन्यवाद।